अकेले में गुना करकर कोई बच नहीं सकता क्योंकि उसका गबा स्वैम पर मात्मा होता है खुश रहने का सीधा मंत्र है कि उम्मेद किसी और से नहीं बल्कि अपने आप से रखो जो लगाता कोशिश करते रहता है उसे एक दिन सफल होने से कोई नहीं सकता जब तक लक्षे प्राप्त ना हो जाए तब तक शांत रहो जब सफलता मिल जाएगी तो वो खुद ही शोड़ना चाहेगी हे आत्मा दुनिया के साथ भले ही तुम दिमाग का रिष्टा रखो लेकिन अपने परमात्मा के साथ हमेशा दिल का ही रिष्टा रखना जीवन ना तो भूत में है ना भविश्य में है जीवन तो सिर्फ इस पल में है अता इस पल का अनुभवी जीवन है तुम्हारा खुद के ऊपर विश्वासी तुम्हारे सबसे बड़ी ताकत है तुम बस अपने कर्म करने पर ध्यान दो फल की चिनता मत करो कि वो मिलेगा की नहीं मिलेगा जब सही समय आएगा तसबलता तुमें अपने आप मिल जाएगी चिडिया की तरह पिंजरे में कैद मत रहना परमात्मा ने फ्रकती बड़ी ही सुन्दर बनाई है जाकर उसकी थोड़ी सैर भी करना कभी भी अपने हुनर पर घमंट मत करना क्योंकि पत्थर जब पानी में गिरता है तो अपने ही वजन की कारण डूब जाता है सुबर जब उठती हो तो निउस्पेपर पढ़ने की बजाए कोई एक भजन सुल लिया करो तुम्हारे मन को शांती मिलेगी अच्छे कर्म करो और यह सोच कर करो कि तुम यह सभी अच्छे कर्म अपने परमात्मा के लिए कर रहे हो अपने माइन को प्रेजेंट मोमेंट में रखी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजी मिलती हूँ मैं आपसे अपने अगले वीडियो में करशन करशन